आखिरकार नीतीश कुमार बीजेपी के लिए जरूरी है या फिर मजबूरी? बार बार धोखा खाने के बाद भी बीजेपी नीतीश कुमार के पास क्यों चली आती है? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. एक तरफ जहां बिहार में अगस्त 2022 में नीतीश कुमार NDA का दामन छोड़कर महागठबंधन की सरकार में आ गए। सरकार में आने के बाद बीजेपी की तरफ से गृह मंत्री अमित शाह का बयान आता है, कहते हैं कि कुछ भी हो जाए लेकिन अब नीतीश कुमार को वापस नहीं लाएंगे। इधर नीतीश कुमार भी कहते हैं मिट्टी में मिल जाऊंगा लेकिन वापस नहीं जाऊंगा। अब आप देख रहे हैं कि सब कुछ उल्टा हो चुका है। nitish kumar NDA में जा चुके हैं, बीजेपी ने जो बातें कही थी वो सारी बातें खत्म हो चुकी है, नीतीश कुमार ने जो बातें कही थी वो सारी बातें धूमिल हो चुकी है और अब एक बार फिर से बिहार में NDA की सरकार बन गई है। लेकिन सवाल ये है कि आखिरकार बीजेपी की जरूरी है या फिर मजबूरी है नीतीश कुमार के साथ बिहार में रहना। एक बार फिर से NDA सरकार की वापसी हो गई है, महागठबंधन को छोड़कर नीतीश कुमार बीजेपी के साथ आ गए हैं, जिसकी वजह से रविवार सुबह इस्तीफा देने के बाद शाम को उन्होंने नौवीं बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। नीतीश का एक बार फिर से दावा है कि वे अब कहीं नहीं जाएंगे, बीजेपी के साथ रहेंगे। हालांकि उनका ये दावा कितना सही साबित होता है ये तो भविष्य बताएगा। बीते एक दशक में नीतीश कुमार कभी आरजेडी तो कभी अचानक से कोई वजह देखकर बीजेपी में चले जाते हैं। ऐसे में जब इस बार नीतीश कुमार के बीजेपी के साथ सरकार बनाने की अटकलें लगने लगी तो बीजेपी के भीतर से नाराजगी के सुर सुनाई देने लगे। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह से लेकर पार्टी के तमाम नेताओं ने खुलेआम नीतीश कुमार का विरोध किया, लेकिन आला कमान के फैसले की वजह से आखिरकार बिहार में वही हुआ, यानी कि जदयू की सरकार टूटी, बीजेपी का गठबंधन हो गया। नीतीश बीजेपी के लिए कितनी जरूरत है आज आपको हम बताते हैं। राजनीतिक जानकारों की माने तो इस बार बीजेपी और जदयू का गठबंधन अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से ज्यादा लोकसभा चुनाव की जरूरतों को देखा जा रहा है। भारत के तमाम राज्यों में काफी ज्यादा मजबूत बनी हुई है, लेकिन बिहार में जदयू के महागठबंधन के चलते बीजेपी के लिए टेंशन खड़ी थी। बिहार में पिछले लोकसभा चुनाव में जदयू और बीजेपी ने मिलकर चुनाव लड़ा, जिसमें NDA ने कुल 40 में से उनचालीस सीट को हासिल की। इसमें बीजेपी को 17, नीतीश कुमार की जदयू को 16, एलजेपी को 6 सीट मिली। यहां तक आरजेडी का खाता तक नहीं खुला, जबकि एक सीट कांग्रेस के पास आई। प्रदर्शन इस बार भी बीजेपी चाहती है बिहार में दोहराना, जहां जदयू के महागठबंधन में चले जाने से अचानक जो है वो अड़चन पैदा हो गया और फिर से जदयू को NDA में वापस आने के बाद बीजेपी के लिए लोकसभा की चुनाव जो है वो काफी ज्यादा उन्हें सहायता मिलेगी। तो साफ साफ दिख रहा है कि बीजेपी के नजर में सिर्फ और सिर्फ लोकसभा चुनाव अभी है और 400 के सीट पार करने के लिए बिहार में बीजेपी को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जदयू की बेहद जरूरत है, क्योंकि पिछले बार अगर हम बात करें तो 40 में से उनचालीस सीट जो है वो कहीं ना कहीं NDA के पास होती हुई नजर आई थी, क्योंकि इसमें से 16 सीट जदयू ने जीती थी और 17 सीट बीजेपी ने जीती थी। अब देखना होगा कि आने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर जो बिहार में NDA की सरकार बनाई गई है, जो बीजेपी की रणनीति पॉलिटिक्स जो है वो की गई है, इसमें ये कितना मुनाफा बीजेपी को मिलता है, ये तो आने वाला चुनाव और उसके परिणाम ही बताएंगे। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।